मैं हूँ रेनू और आज आपका gokul kitchen में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
फ्रेंड्स, मैं आज आप लोग के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही आसानी से बनने वाला, बहुत ही खूबसूरत दिखने वाला ये सूजी से बनकर तैयार होगा Red Velvet Cake, जो बहुत ही यूनिक है और इसका टेस्ट भी माइंड ब्लोइंग है। तो अगर आपको इस वैलेंटाइन घर पर ऐसे ही बनाना हो Red Velvet Cake तो ये वीडियो पूरा देखिए, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही टेस्टी ये बनने वाला है Red Velvet Cake सूजी से। इसमें ना तो आपको कंडेंस मिल्क, ना मैदा, ना बटर, ना घी, ना बेकिंग पाउडर, ना बेकिंग सोडा, ना ओवन, इन सब चीज़ों की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और ये बनाने के लिए हमने लिया है ग्राइंडिंग जार और इसमें हम डाल देंगे एक कप सूजी। ये बारीक वाली सूजी हमने लिया है, अगर आपके पास बारीक वाली नहीं है तो मिक्सर में डाल के अच्छे से बारीक कर लीजिए। और ये 200 ग्राम सूजी है और ये देखिए मैंने 200 ग्राम वाला जो मेज़रिंग कप है उसी से आधा कप मैं लूँगी चीनी और इसे भी मैं ऐसे ही डाल दूँगी, इसमें पाउडर शुगर करने का भी झंझट बिल्कुल नहीं है। और आधा कप मैं डाल दूँगी दही, जितना चीनी लिया है उतना ही दही मैंने डाला है और जितना दही लिया है उतना दूध डाला है। अगर आपको मीठा और चाहिए तो थोड़ा सा आप चीनी की मात्रा बढ़ा सकते हैं, अगर कम चाहिए तो कम कर सकते हैं। और इसमें मैं डाल दूँगी जेल कलर, ये फूड जेल कलर है। अगर आपके पास ये नहीं है तो ड्राई कलर भी अगर आपके पास है तो वो भी डाल सकते हैं। और इसे डाल के हम अच्छे से कर देंगे मिक्स। तो अभी आप देख रहे हैं इसका कलर बिल्कुल रेड आया है, पर बिल्कुल Red Velvet Cake वाला कलर चाहिए तो आपको थोड़ा सा इसमें कोको पाउडर ऐड करना पड़ेगा। तो मैंने एक टीस्पून डाला है कोको पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप सिर्फ नॉर्मल ड्राई कलर रेड वाला रहेगा तो भी चलेगा। और इसमें फ्लेवर के लिए मैं डाल रही हूँ कुल्फ़ी फालूदा फ्लेवर। आपके पास जो भी फ्लेवर हो, एसेंस हो, वनीला वगैरह, तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मेरे पास ये था और इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है इसलिए मैंने इसमें डाल दिया है। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो इलायची पाउडर डाल दीजिए, अगर वो भी नहीं है तो नारियल का बुरादा डाल दीजिए, उससे भी टेस्ट बहुत माइंड ब्लोइंग होता है। तो देखिए ये बिल्कुल बनकर हो गया है तैयार। अब मैं इसमें डाल दूँगी ऑयल। ये वेजिटेबल ऑयल है, आपको जो भी ऑयल पसंद हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। तो अभी देखिए ऑयल डालने के बाद मैंने मिक्स कर दिया, थोड़ा सा ये थिक लग रहा है तो इसमें मैं डाल दूँगी इनो, और जो थिक लग रहा था उसे थोड़ा सा पतला करने के लिए मैं इसमें डाल दूँगी दूध। तो मैंने इसमें टू टेबल स्पून दूध ऐड कर दिया और डाल कर देखिए कितना अच्छे से एक्टिवेट हो गया है इनो, जो फ्रूट सॉल्ट है। इसमें आपको बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो इसमें डालकर अच्छे से हम कर लेंगे मिक्स और बिल्कुल हल्के हाथों से इसे अच्छे से मिक्स करना है। आप बंद करके ग्राइंडिंग जार को मिक्सर में मत चलाइएगा, ध्यान रखिए ये टिप बहुत ही ज़रूरी है, आप हाथ से ही मिक्स कीजिए। और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, बिल्कुल ऐसे ही रखिए। और आप केक टिन में, ये मैंने सिक्स इंच का केक टिन लिया है और इसे अच्छे से मैंने पहले ग्रीस किया हुआ है ऑयल से केक टिन को, और अच्छे से मैं टैप कर लेना है। और मैंने तवा रख दिया था प्रीहीट होने के लिए, तो मैंने नमक नहीं डाला है और प्रीहीट पाँच मिनट कर लिया है। और इसके ऊपर मैं रख दूँगी अपने केक टिन को और अच्छे से भगोने से ढक दूँगी। फ्रेंड्स अगर आपको ऐसे आप ऊपर जो भगोना देख रहे हैं उसमें मैंने रखा हुआ है केक बेक होने के लिए, थोड़ा सा बैटर बच गया था, मैंने कप केक बना लिया है। और ये देखिए तीस मिनट लगे हैं इसे बेक होने में और आप एक टूथपिक से अच्छे से चेक कर लीजिए कि अगर बेक हुआ है या नहीं। तो बहुत अच्छे से बेक हो गया, मैंने उतार दिया। ये मैंने लिया है दूध की मलाई, उसे अच्छे से मिक्सी में मिक्स किया है और उसे गर्म करके उसमें मैंने चॉकलेट डाल दिया है। ये वाइट चॉकलेट है। अगर आपके पास वाइट चॉकलेट नहीं है तो कोई भी डार्क चॉकलेट इसमें यूज़ कर सकते हैं, जैसे डेयरी मिल्क वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं आप। और मैंने रख दिया उसे पाँच छः मिनट अच्छे से ठंडा होने के लिए। तो देखिए अच्छे से ठंडी हो गई है और आप इसे अच्छे से चम्मच से फैला लीजिए पूरे केक के ऊपर। और ये बहुत ही अच्छा दिखता है और खाने में तो इसका टेस्ट माइंड ब्लोइंग है। तो मैंने अच्छे से नाइफ़ से फैला लिया है और इसके ऊपर हम डाल देंगे कोकोनट, डेसिकेटेड कोकोनट है, नारियल का बुरादा। और ये आपको कहीं भी मार्केट में बहुत ईज़िली मिल जाता है। अगर वो नहीं है तो सूखे नारियल को भी मिक्सी में अच्छे से मिक्स कर दीजिए, बारीक कर दीजिए। और उसके ऊपर मैंने डाल दिया थोड़ा सा वाइट चॉकलेट। और ये बहुत ही खूबसूरत बनकर हो गया है तैयार रेड वेलवेट। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और भी इंटरेस्टिंग वीडियो और ब्लॉग देखने के लिए। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। और अगर आपको मेरी कोई रेसिपी बनाने में कोई प्रॉब्लम होती है, कोई दिक्कत होती है तो आप मुझसे वहाँ पर डायरेक्ट चैट कर सकते हैं। तो ये देखिए कितना यम्मी लग रहा है ये देखने में और खाने में सच में बहुत यम्मी है फ्रेंड्स। आप ये ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, एक बात और कहना चाहूँगी, बहुत लोग मुझे ये कहते हैं कि तू अनपढ़ है, तुझे कुछ नहीं आता है, तू कुछ नहीं कर सकती। तो प्लीज़ फ्रेंड, अनपढ़ लोगों का भी सपोर्ट कीजिए ताकि मैं उन लोगों को बता पाऊँ कि अनपढ़ लोग भी कुछ कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। तो फ्रेंड्स देखिए कितना यम्मी दिख रहा है, तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बिना झंझट के भी इतना खूबसूरत और इतना यम्मी ये Red Velvet Cake जो सूजी से बना है आप इंजॉय कर सकते हैं। तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसमें बनाना भी बहुत ही आसान है, आपने देखा भी इतना सॉफ्ट बना है ये, आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। तो आप ये ट्राई ज़रूर करना, ज़रूर ये वैलेंटाइन आप ज़रूर इसे बनाइएगा। और ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना, ये इतना सॉफ्ट है अपने आप टूट जाता है। ये देखिए टूट कर गिर भी गया। तो देखिए एक एक दाना कितना खिला खिला सा लग रहा है, आपको दिख रहा है। मेरे बालकनी में धूप है, इसकी वजह से बहुत अच्छा इफेक्ट भी आ रहा है। तो ये देखिए बनकर तैयार है आपका सूजी का red velvet cake.
Friends I hope कि आपको ये मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी इंटरेस्टिंग वीडियो और ब्लॉग देखने के लिए। So thanks for watching, bye bye, thank you.